हेलो नमस्कार साथियों, कैसे आप सभी? उम्मीद करते हैं स्वस्थ होंगे। आज की अगर हम चर्चा करें तो आज हम विशेषतः एक विशेष पहलू पर चर्चा करने वाले हैं और वह पहलू है एक रिपोर्ट है क्या, सामाजिक प्रगति सूचकांक। सामाजिक प्रगति सूचकांक की जब बात की जाए तो ये अभी पहली बार केंद्र सरकार के माध्यम से जारी किया गया है और जिसके माध्यम से आज हमारे प्रदेश में जो एक सोशल डेवलपमेंट का स्तर है वह क्या है, उस रिपोर्ट की यहाँ पे बात की जाती है। तो सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स या जिसको सामाजिक प्रगति सूचकांक कहते हैं, अभी इसको केंद्र सरकार के द्वारा जारी किया गया। अगर इसकी बात की जाए, चूंकि पहली बार जारी किया गया, किन किन मानकों पे जारी किया गया और क्या इसके आधार हैं, तो सबसे मूल संरचना की जब बात की जाए तो इसमें ध्यान रखिएगा, अगर हम थोड़ा सा उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश में आप कह सकते हो कि केंद्र सरकार के द्वारा पहली बार जारी जिलों को लेकर के सामाजिक प्रगति सूचकांक रिपोर्ट जो निकला है उसमें उच्च शिक्षा लेने वाले के युवा की जब बात की जाए तो उसमें लखनऊ छठे स्थान पे था। देश के संदर्भ में उत्तर प्रदेश राज्य की जो राजधानी है लखनऊ, वह छठे स्थान पे रही, जबकि यहीं पर अगर बात की जाए तो गाजीपुर आपके टॉप लेवल पे था। तो बहरहाल अगर हम उत्तर प्रदेश के 75 जिलों की बात करें तो आप कह सकते हो कि जिलों को आधारित करते हुए ये सामाजिक प्रगति सूचकांक जो निकाला गया उसमें गाजीपुर टॉप लेवल पे है, दूसरे पे गौतम बुद्ध नगर, और इसी क्रम में अगर हम बात करें तो सबसे पिछड़ा जो जिला है उसका नाम है बलरामपुर। तो आप कह सकते हो कि जिलों की प्रगति को दर्शाता हुआ जो उच्च शिक्षा लेने वाले छात्र होते हैं उसमें यह सूचकांक निकाला गया, जहां पे गाजीपुर टॉप लेवल पे रहा और बलरामपुर की जब बात की जाए तो बलरामपुर इसमें फिसड्डी रहा। खासा ध्यान रखिएगा, यहां पे अगर बात की जाती है तो 20 जिलों की जब बात की जाए तो 20 जिले ऐसे हैं जिन्होंने 50% से ज्यादा आंकड़े को छुआ। अर्थात आप कह सकते हो कि जो यूपी के आज 75 जिले हैं उनमें से करीब करीब 20 जिले ऐसे हैं जहां पर लगभग लगभग 50% युवा कह सकते हो कि हायर स्टडीज के लिए क्या करते हैं, अप्लाई करते हैं और उसमें पढ़ाई लिखाई अपना जारी करते हैं। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। अब अगर जो देखा जाए तो ये रिपोर्ट चूंकि पहली बार लाया गया तो देश का आधार क्या रहा, क्योंकि ये तो उत्तर प्रदेश की बात रही। उत्तर प्रदेश में आप कह सकते हो कि गाजीपुर पहले नंबर और बलरामपुर आपके सबसे फिसड्डी लेवल पे। लेकिन देश की जब बात की जाए तो देश में खासा ध्यान रखिएगा, ये जो सामाजिक प्रगति सूचकांक निकाला गया इसका पहला प्रसंस्करण है, हमने बताया कि ये पहला इसका संस्करण है। और इस पहलू पे अगर बात की जाए तो इसमें पुडुचेरी पहले नंबर पे था। अगर हम टॉप लेवल के 10 राज्यों की बात करें तो यहाँ पर पुडुचेरी पहले नंबर पे था, पैंसठ दशमलव निन्यानवे अंक हासिल करके। दूसरे नंबर पे लक्षद्वीप, तीसरे नंबर पे गोवा और साथ ही साथ सिक्किम, मिजोरम, तमिलनाडु और जम्मू कश्मीर 10वें नंबर पे।
देखा जाए तो ये सूचकांक कब निकला, तो लास्ट आपके मंगलवार को निकाला गया। किस एक माध्यम से, तो राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश और साथ ही साथ जिले के अलग-अलग इनपुट इसमें शामिल किए गए। जैसा कि जिले के माध्यम से हमने देखा गाजीपुर और बलरामपुर हमारे प्रदेश की स्थिति। अगर इसकी बात की जाए तो इसे जारी किसने किया, तो प्रधानमंत्री के कार्यालय के अंतर्गत ही आपने सुना होगा कि जो उनकी एक आर्थिक सलाहकार परिषद है ई ए सी पी एम, उसी के माध्यम से institute for competitiveness and social progress imperative ने इसको तैयार किया है। ओवरऑल अगर बात की जाए तो जो प्रधानमंत्री का आप कह सकते हो कि आर्थिक सलाहकार परिषद है, उसी के सजेशन पर इस संस्थान के माध्यम से क्या किया गया, यह रिपोर्ट आपकी तैयार की गई है। आज अगर बात की जाए तो इस रिपोर्ट के मुख्य मुख्य बिंदु क्या है, तो खासा ध्यान रखिएगा कि सामाजिक पहलू को आधारित करते हुए इसने तीन महत्वपूर्ण क्षेत्रों को चूज किया था। कौन कौन से, कि मानव की बुनियादी जरूरत क्या है। बुनियादी जरूरत जैसे पोषण, पोषण के अलावा स्वास्थ्य, स्वास्थ्य के अलावा जल, स्वास्थ्य के साथ ही स्वच्छता, फिर आपकी व्यक्तिगत सुरक्षा और फिर उनका आवास, इन सारे पहलुओं को इसमें शामिल किया। फिर बेहतर के लिए मूल सिद्धांत, मूल सिद्धांत की जब बात की जाए जिसमें बुनियादी ज्ञान तक पहुंच, सूचना संचार तक पहुंच, स्वास्थ्य बेहतरी और फिर पर्यावरण की गुणवत्ता, ये इसमें शामिल किया गया। और तीसरे की जब बात की जाए तो यहां पे आप कह सकते हो अवसर। अवसर का मतलब क्या कि व्यक्तिगत अधिकार, व्यक्तिगत स्वतंत्रता कैसे, चयन कैसे, समावेशन कैसे, उच्च शिक्षा तक पहुंच, इन सारे पहलुओं को इसमें शामिल किया गया। तो इन तीन अलग-अलग पहलुओं को आधारित करते हुए इस रिपोर्ट को बनाया गया और इस तीन पहलू को फिर क्या किया गया, बारह अलग-अलग उप क्षेत्रों में डिवाइड किया गया और उसी के मुताबिक यह आपकी सूची तैयार की गई, जिसमें पुडुचेरी की जब बात की जाए तो पुडुचेरी ने देश में टॉप किया। अगर इसकी बात की जाए तो इसके सबसे ज्यादा अंक पैंसठ दशमलव निन्यानवे एस पी आई अंक आपको देख मिले, जिसमें व्यक्तिगत स्वतंत्रता, पसंद, आवास, जल, स्वास्थ्य, इन सब की जब बात की जाए तो इनकी स्थिति अच्छी रही। लक्षद्वीप और गोवा की जब बात की जाए तो ये दूसरे और तीसरे स्थान पर रहे, जहां लक्षद्वीप को पैंसठ दशमलव नवासी और गोवा की जब बात की जाए तो पैंसठ दशमलव तिरपन अंक प्राप्त हुए और कई सारे राज्य इसमें शामिल हुए। हाँ, यहां पर जरूर ध्यान रखिएगा, असम, बिहार और झारखंड की जब बात की जाए तो यह इस सूची में सबसे निचले स्तर पर रहे, जिनमें अगर हम बात करें तो सबसे टॉप जिलों की जो सूची निकाली गई उसमें आपके आइजोल जिले को टॉप लेवल पर रखा गया, जो कि बहत्तर दशमलव नौ अंक प्राप्त हुआ। जैसे यूपी का आपने देखा कि हमारा गाजीपुर और बलरामपुर, तो देश लेवल पे अगर हम जिलों की बात करें तो आइजोल जो था वह आपके टॉप लेवल पे था। और इसकी जब बात की जाए तो इसका जो आधार तय किया गया था वह हमने बताया कि राज्य, राज्य के अलावा जिला और उसमें भी सामाजिक प्रगति को आधारित करते हुए छह विभिन्न तथ्यों को विशेष ध्यान दिया गया और उसके ही आधार पर इसका निर्धारण किया गया था। तो ये कुछ प्रमुख पहलू थे, खास करके किस एक आधार पे, तो ये पहली बार जारी किया गया था हमारे प्रधानमंत्री कार्यालय के सहयोग से। तो इस रिपोर्ट को जरूर ध्यान रखिएगा। किसकी हम बात करें, उत्तर प्रदेश के संदर्भ में और देश के संदर्भ में सामाजिक प्रगति सूचकांक। बाकी मिलते हैं किसी विशेष।